नमस्कार साथियों, आप लोगों ने देखिए संविधान को, राज्य व्यवस्था को कई जगह से पढ़ा होगा और आप लोगों ने कई किताबें पढ़ी होगी, लेकिन आज हम लोग ऐसे कुछ क्वेश्चंस ले रहे हैं, ऐसे कुछ प्रश्न ले रहे हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और जैसा कि आप लोगों से कहता भी रहता हूं कि जब आप लोग कोई सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं तो उसके कुछ प्रश्न देखा करिएगा, उनके आंसर देने की कोशिश किया करिएगा। और इसे कई लोग मॉक टेस्ट कर देते हैं, टेस्ट कर देते हैं कई लोग, तो ये आप लोगों को याद रखना होगा। और मैं यकीन के साथ कह रहा हूं, आप लोग अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, चाहे आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS, जिसमें आप देखिए UP PCS, Bihar PCS, Chhattisgarh PCS, MPPSC, इस तरह के तमाम स्टेट अपने यहाँ पीएससी का एग्जाम करवाते हैं। या फिर आप देखते हैं कि स्टेट में आप लोगों ने देखा होगा शिक्षक भर्ती रह, होती रहती है, दरोगा एसआई भर्ती होती रहती है, पुलिस के लिए होती रहती है। इस तरह के तमाम एग्जाम स्टेट में भी होते हैं, सेंट्रल में SSC, Bank, Railway, आप समझ रहे हैं, इनके होते रहते हैं। तो हर हर पेपर में आप देखिए, मुझे लगता है कि एक दो क्वेश्चंस जरूर इन क्वेश्चंस से आए होंगे और आप लोग मिलान करिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं और मुझे लगता है कि निचोड़ कह लीजिए आप लोग, और इसमें से दो तीन क्वेश्चंस आने की पूरी संभावना बनी रहेगी। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर या अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। देखिए, एक तो आप सभी जानते हैं कि लोकसभा अध्यक्ष होता है और जो लोकसभा सदस्यों के द्वारा ही नियुक्त किया चुनाव होता है उसका, ठीक है। और लेकिन ये प्रोटेम स्पीकर की बात हो रही है, तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा, भारत के उपराष्ट्रपति के द्वारा और भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा या भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। तो आप सभी को मालूम होगा कि भारत के जो राष्ट्रपति साहब रहते हैं उनके द्वारा प्रोटेम स्पीकर का की नियुक्ति की जाती है, वही सभी को शपथ दिलाता है। क्या करवाता है? शपथ दिलाता है। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और ये क्वेश्चन आप देखिए कि जितने स्टार आपको लगाना है लगा लीजिए, क्योंकि मैंने कई एग्जाम में देखा है कि क्वेश्चंस पूछा गया है, समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, लोकसभा में भारत के राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता था? और ये क्वेश्चंस जाते हैं और जाता था, मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसे हटा दिया गया है, लेकिन कई बोर्ड ने क्या किया है कि अभी भी इस क्वेश्चंस को पूछ लिया है और उन्होंने दो सही भी लगा दिया है। तो अगर आपसे पूछता है कि लोकसभा में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, तो आप लोगों को बारह आठ या फिर आप देखिए चार दो, तो ये दो होगा। क्या होगा? दो होगा। अगर आपके सामने लिखने के लिए आपके पास है कि ऑप्शन आपको लिख सकते हैं तो वहां आप लोग जरूर कहिए आप लोग कि इन्हें अब हटा दिया गया, इस प्रावधान को खत्म करवा दिया गया। अगर आप देखिए क्वेश्चंस ऑप्शन के रूप में आता है, विकल्प रूप में, और आप देखिए कि इसमें दो लिखा रहता है तो उसको जरूर ऑप्शन लगाइएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारत के संविधान के अनुच्छेद 70 के अंतर्गत राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन राष्ट्रपति होगा? मान लीजिए देखिए आप सभी जानते हैं कि जब राष्ट्रपति अगर अपने पद पर नहीं है तो उसकी जगह आप उपराष्ट्रपति काम करने लगेगा। लेकिन आप सोचिए कि अगर उपराष्ट्रपति भी नहीं है और राष्ट्रपति भी नहीं है, तब आप देखिए कौन राष्ट्रपति होगा? लोकसभा अध्यक्ष, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो आप सभी जानते हैं कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे। और फिर से आप लोगों को बता देता हूं, ये क्वेश्चंस तमाम एग्जाम में पूछा जा चुका है और आने वाले में पूछा जाएगा, महत्वपूर्ण बना रहेगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्य में किस राज्य की विधान मंडल द्विसदनीय है? यानी कि विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तमिलनाडु और त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, बिहार, बताइए कहाँ की है? और आप सभी को मालूम होगा कि जम्मू कश्मीर में भी थी विधान परिषद, ले, लेकिन अब वहां से हट चुकी है। क्या हट चुकी है वहां से? मतलब अभी 370 हटाया गया तो आपने देखा है कि अभी वहां चुनाव भी नहीं हुए हैं। और जम्मू कश्मीर आपका देखिए केंद्र शासित प्रदेश है, लद्दाख भी आपका केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा होगी दिल्ली की तरह, ठीक है। और बिहार में अगर बात करें तो देखिए विधा, विधान परिषद है यहाँ, यहाँ आपको विधान परिषद में 75 सीटें देखने को मिलेंगी। और विधानसभा में यहाँ 243 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। कहाँ? बिहार की बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत भारतीय संघ कौन से देश के संघ के सादृश्य है? ए संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, स्विट्जरलैंड या फिर आप देखिए कनाडा। एक बात और बताता हूं आप लोगों को, बड़ी दिलचस्प बात है। आप सभी को मालूम होगा कि कई लोग कह देते हैं कि हमारा संविधान तो उधार का थैला है, कई दूसरे देश के लोग हमारे संविधान की एक तरह से आलोचना करते रहते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप सभी जानते हैं कि हर व्यक्ति में कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ बुराइयाँ होती हैं। आप लोग देखते हैं कि आपके पास स्मार्टगिरी होती है और सामने वाले व्यक्ति से अच्छाइयाँ आप लोग ले लेते हैं, बुराइयाँ छोड़ देते हैं। तो हम लोगों ने भी तो यही किया कि हम लोगों ने क्या किया कि आप देखिए कि जो संविधान में बाहरी संविधान को हमारे देश के भीमराव अंबेडकर सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति, उन्होंने पढ़ा उन सभी देशों के संविधान को और उसमें जो अच्छाई थी हमारे देश के हिसाब से थी उन्हें हमने शामिल किया। तो ये आप देखेंगे पांच में क्या होगा, आपका डी ऑप्शन कनाडा होगा और आप लोगों को कनाडा लगाना है। ये क्वेश्चंस भी कई बार कई परीक्षाओं में पूछा गया है और देखिए कोई क्वेश्चंस ऐसा नहीं लिया गया जो महत्वपूर्ण ना हो। अगर आप लोग पुराने क्वेश्चंस पर कम से कम 4 से 5 साल पुराने देखेंगे तो आप लोगों की समझ में भी आ रहा होगा। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है वर्तमान में?
पाँच, छः, सात, आठ। तो आप सभी जानते हैं कि आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। कितने? आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का की आधिकारिक भाषा क्या है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा क्या है? हिंदी, देवनागरी, उर्दू, फारसी, अंग्रेजी। और इसमें आपका भारत के संविधान में वर्णित अठारह भाषाएं और भारत के संविधान में आप देखते हैं कि आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं आप देखते हैं। तो अंग्रेजी है इसमें, क्या है? अंग्रेजी है। लेकिन आप देख रहे हैं कि समय समय पर मांग उठती रहती है कि क्या होना चाहिए कि देखिए हमारी स्थानीय भाषाओं में भी कम से कम, चलिए आपके जो भी निर्णय आते हैं सुप्रीम कोर्ट के हैं या कोई भी निर्णय आ रहा है तो कोई योजना आ रही है तो वो इंग्लिश भाषा में हो चल जाए, लेकिन आप देखिए कि उसका ट्रांसलेट भी होना चाहिए। क्या हो कि आप देखिए कि जो स्थानीय लोग होते हैं उनकी भाषा में होना चाहिए, वो आसानी से उससे समझ पाएँ। अब आप सोचिए इंग्लिश आप किसी क्षेत्र में जा रहे हैं, वहाँ हिंदी बोलने वाले हैं और आप इंग्लिश बोलने लग जाइए, किसी को वहाँ बात समझ में ही नहीं आएगा। और आप देखिए हमारे महावीर और बुद्ध भगवान हुआ करते थे, वो लोग क्या करते थे कि जहाँ भी अपना प्रवचन देने के लिए जाते थे, समझ रहे हैं, तो वो स्थानीय भाषा का चुनाव करते थे। तो इसमें सी ऑप्शन होगा आपका। भारत में राजनीतिक दलों की मान्यता दी जाती है। भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता दी जाती है केंद्र सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा, भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा, भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा। तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा दी जाती है। आप लोग तभी तो कह देते हैं ये राष्ट्रीय पार्टी है, ये क्षेत्रीय पार्टी है। तो इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा आठ में, ठीक है। भारत का निर्वाचन आयोग है विधिक संस्था है, प्रशासनिक संस्था है, अधिनियमित संस्था है, या फिर आप देखिए कि आपका एक और संवैधानिक संस्था है, संवैधानिक संस्था है। भारतीय निर्वाचन आयोग किस तरह की संस्था है? तो आप सभी को मालूम होगा कि election of India, election of India, election commission of India की बात हो रही है। ये 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। पहले हमारे जो आप देखिए भारतीय निर्वाचन आयुक्त थे मुख्य, उनका नाम था सुकुमार सेन, और न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये संवैधानिक संस्था है। क्या है? संवैधानिक संस्था है। और आर्टिकल 324 आप लोग पढ़ेंगे ना तो चुना क्या कि भारत निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। भारत निर्वाचन आयोग का काम होता है लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव की देखभाल करना, ये सब काम करना। जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं ना, जो आप देखते हैं पंचायतों के, नगर पंचायतों के, नगर पालिका के लिए, इसके अपना हर राज्य में आप देखते हैं चुनाव आयोग होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में जाइए, उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग आप, आप लोगों ने नाम सुना होगा। तो ये संवैधानिक संस्था है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। भारत में सूचना के अधिकार किस वर्ष पारित किया गया है? भारत में सूचना का अधिकार किस वर्ष पारित किया गया है? 2004, 2009, 2005 और 2009। बताइए। तो 1999, 2005, 2009। तो आप देखेंगे 2005 में ये अधिनियमित किया गया था और पारित किया गया था 2005 में। सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन की बात हो रही है। और आप सभी जानते हैं कि इसके तहत आप लोग सूचना मांग सकते हैं। और आपने देखा होगा अगर आप लोग किसी ग्रामीण क्षेत्र से करते हैं बिलोंग और आपका अगर जो भी सेक्रेटरी है, सरपंच है, प्रधान साहब हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं, आपका कहीं काम नहीं हो रहा है, तो आप वहां भी सूचना मांग सकते हैं। और ये सूचना का अधिकार इसलिए लाया गया था कि देखिए आपका जो भी परियोजनाएं चल रही हैं, जो भी आप देख रहे हैं काम हो रहा है, हमारे आपके पैसे से हो रहा है। तो आप देखिए आपके यहाँ रोड डल रहा है, आप पूछ सकते हैं कि इसमें कितना खर्चा आया, पाँच साल में आपके लिए बजट कितना आया आपके क्षेत्र के लिए। और यकीन मानिए अगर इस सूचना के अधिकार के तहत आप लोग सूचना मांगते हैं तो जो सरपंच आपके या विधायक आपके मुँह नहीं लगता होगा, वो आपको हाथ जोड़ते फिरेगा। तो इसमें 2005 होगा, सी ऑप्शन होगा। और इस तरह के जो अधिकार आए हैं, देखिए इसके लिए बहुत परिश्रम किया है हमारे देश के लोगों ने। हमारे जो आप देखिए हमें संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन हम उनका उपयोग ही नहीं कर पाते हैं। और उन्हें देखिए उन संविधान में मौलिक अधिकार आज़ादी दिलाने के लिए हमारे कितने महान पुरुषों ने जान दी है, शहीद होना पड़ा है उन्हें। तो इसमें सी ऑप्शन है। मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 में प्रमुख प्रावधान कौन नहीं है? विधान परिषदों की आकार में वृद्धि, केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत, सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति, और डी है केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं। तो इसमें याद रखिए ग्यारह में आपका डी होगा। देखिए नहीं है पूछ रहा है तो विधान परिषदों में परिषदों में आकार में वृद्धि बिल्कुल सही है, केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत, सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति ये भी शामिल था, लेकिन डी ऑप्शन शामिल नहीं था। तो इसमें क्या लगाओगे? डी ऑप्शन लगाओगे। इसकी पीडीएफ हम टेलीग्राम पर उपलब्ध करा देंगे, तो वहां जाकर आप लोग देख लीजिएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तिरानवेवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? पंचायती राज संस्था, मौलिक कर्तव्य भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों से, या फिर आपका शिक्षण संस्थानों में ओबीसी के आरक्षण से। तो याद रखिए आप सभी जानते हैं कि ओबीसी आरक्षण से, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें, तिरानवे बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन। अगला है आप देखेंगे तेरह, निम्न में से एक भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषता नहीं है पूछ रहा है, तो तीन तो होंगी, एक नहीं होगी, और जो नहीं है वही चुननी है आपको। तो यह प्रांतीय स्वायत्तता की सूत्रपात का संकेत था। इस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था। इसमें प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन प्रणाली का को समाप्त कर केंद्र में लागू से संबंधित था। अवशिष्ट विषय प्रांतीय विधायिकाओं में को आवंटित किए गए थे। तो इसमें आप देखेंगे तेरह में डी होगा, इसमें ए शामिल नहीं थी। बाकी तीन आप देखेंगे निम्न में भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषताएं थी। यह प्रांतीय स्वायत्तता की सूत्रपात का संकेत था। इस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था और इसमें इसने प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर केंद्र को केंद्र में लागू किया था। तो ये याद रखिए डी होगा, इसमें नहीं थी।
अगला क्वेश्चन है चौदह, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया है? 1909 का भारतीय काउंसिल अधिनियम, 1909 का, 1919 का भारत सरकार अधिनियम, 1935 का 35 का भारत सरकार अधिनियम और 1947 का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। एक बात और आपको बता देता हूं, फिर से बता देता हूं, इस तरह के जो एक्ट हैं उनसे आप लोग याद रखिएगा, कंठस्थ आपको याद होना चाहिए क्योंकि उनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें 1935 का होगा, चौदह में आप लोग सी लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पंद्रह, उन सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग अधिनियम पहला कदम था जिसने ब्रिटेन की संसद को भारत में विधि बनाने का अधिकार अधिकार पर बल दिया, विधायिका को कार्यपालिका से अलग किया और आप देखेंगे न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग किया, विधि निर्माण का केंद्रीकरण किया। तो इसमें आप देखेंगे ब्रिटेन की संसद को भारत में पर विधि बनाने का अधिकार पर बल दिया था। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग अधिनियम की बात हो रही है। ए एक्ट आप देखिए इसमें क्या क्या हुआ, इसकी विशेषताएं क्या थी, इन पर आप लोग जरूर पढ़िएगा और इनके बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ चुके हैं। मुझे लगता है कि जीके जीएस के लिए आपके पास मटेरियल की कमी नहीं है, आप लोग एक बार प्लेलिस्ट सूची में जाइए, सब कुछ पड़ा हुआ है और अगर कुछ कमी हो तो आप लोग बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। ब्रिटिश भारत में के निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए, उन प्रांतों को पहचानिए जहां उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था। मध्य प्रांत, उड़ीसा, बंगाल, पंजाब। निम्नलिखित कूट में से सही उत्तर चुनना है और इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, आप देखते हैं स्टेट PCS में और सिविल सर्विस में। आप समझ रहे हैं, आपको भ्रमित करने के लिए तो आप लोगों को इसीलिए तो कहते हैं कि NCERT पढ़ा करिएगा। तो इसमें सोलह में एक दो सही होगा, मध्य प्रांत उड़ीसा, या फिर तीन चार, ये आप देखेंगे बंगाल पंजाब, या फिर दो तीन या एक चार। तो इसमें आपको बता दूं सोलह में आप लोग क्या लगाएंगे, सोलह में लगाएंगे आप लोग बी ऑप्शन। तो इसमें आप देखेंगे मध्य आपका बंगाल और पंजाब की बात हो रही है, क्या बंगाल और पंजाब की बात हो रही है। तो आपको बता दूं ब्रिटिश भारत के प्रांतों पर मैं उन्नीस सौ सैंतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था, एक तो बंगाल था, एक पंजाब था, ठीक है। तो बी ऑप्शन लगाएंगे आप लोग। और जब आप लोग गोला लगाते हैं, आओ ऑनलाइन पेपर होता है तो आप लोग बड़े ध्यान से लगाया करिएगा, ठीक है। और गोला भरते तक समय तो आप लोगों को ध्यान रखना होगा, क्योंकि एक बार अगर आप लोगों ने गलती कर दी तो उसे सुधारने का मौका भी नहीं मिलता है। निम्नलिखित में से कौन से अधिनियम ने ब्रिटेन में एक ऐसे नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया जिसके माध्यम से ब्रिटिश सरकार भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के दीवानी, सैनिक और राजस्व संबंधी सभी मामलों पर पूरी तरह नियंत्रण रख सके? ये सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया अधिनियम, अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम, अठारह सौ अंठावन का भारत सरकार अधिनियम। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, सत्रह में पूछ रहा हूं आपसे, तो इसमें बी ऑप्शन लगाएंगे आप लोग, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया अधिनियम, सत्रह में बी।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पीट का पीट्स का अधिनियम भारत अधिनियम सत्रह सौ चौरासी, या फिर आप देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह या चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। तो आपको बता दूं रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर की बात हो रही है। अठारह में ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ब्रिटिश मिशनरियों को भारत में बसने की अनुमति प्रदान की गई थी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के द्वारा, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा, या फिर आप देखिए अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के द्वारा। तो ये उन्नीस में आप देखेंगे अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के द्वारा। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहले पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? वुड्स का डिस्पैच अठारह सौ चौवन। एक क्वेश्चन भी आपको बता दूं, तमाम एग्जाम में पूछ लिया गया, कई परीक्षाओं में पूछा गया है, और अगर आप लोगों ने पेपर देखे होंगे तो आप भी मानते होंगे इस बात को। चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। तो इसमें आपको बता दूं, देखिए आप लोग क्या लगाएंगे, ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह। बीस में आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? अठारह सौ तेरह, माफ करिए अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ अंठावन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन या इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ। तो आपको बता दूं चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। इक्कीस में क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और एक बात और आपको बता दूं, अगर मुझसे कहीं गलती हो जाती है तो आप लोग उसका सही आंसर नीचे लिख दिया करिएगा, जो हमारे फैमिली के और मेंबर आते हैं वो उसे देखकर सही कर लिया करेंगे। वैसे मेरी कोशिश तो यही रहती है कि आपको गलत ना बताया जाए, फिर भी इंसान हो, अगर गलती हो जाती है तो उसे आप लोग सुधारने के लिए बैठा हुआ हो। हो सकता है कि इसीलिए गलती भी हो जाती हो कि आप लोग तो हैं सुधारने के लिए। बाईस में निम्नलिखित में से कौन एक अधिनियम ने भारतीय प्रांतों को उनकी विधायी शक्ति से वंचित किया है? अठारह सौ तेरह का अधिनियम, अठारह सौ तैंतीस का अधिनियम, अठारह सौ तिरपन का अधिनियम या अठारह सौ इकसठ का अधिनियम। तो इसमें आप देखेंगे बाईस में आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। क्या बी ऑप्शन लगाएंगे? अठारह सौ तैंतीस का अधिनियम। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश राज ने भारतीय प्रशासन को अपने हाथों में लिया था? सत्रह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ अंठावन या फिर आप देखेंगे अठारह सौ इकसठ। तो तेईस में आप लोग लगाएंगे सी ऑप्शन, अठारह सौ अंठावन होगा इसमें। तेईस में क्या लगाओगे? ट्वेंटी थ्री में सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने 24, निम्नलिखित में से भारतीय स्वतंत्रताओं का अधिकार पत्र किसे कहा जाता है? रेगुलेटिंग एक्ट 1773, पिट्स इंडिया एक्ट 1784, चार्टर एक्ट 1813, या फिर आप देखिए महारानी की घोषणा अठारह सौ अंठावन। तो 24 में आप देखेंगे महारानी की घोषणा अठारह सौ अंठावन की बात हो रही है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आप लोगों ने पढ़ा होगा, और आपको बता दूं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो जरूर उसे भी आप लोग याद रखा करिएगा। 24 में आप डी होगा आपका, ठीक है। 25, भारत में प्रतिनिधि सरकार की बुनियाद डाली थी 1909 के सुधार अधिनियम ने, 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम ने, और सी कह रहा है कि अठारह सौ बानवे के भारत भारतीय परिषद अधिनियम ने, 1935 के भारत सरकार अधिनियम ने। तो इसमें क्या लगाओगे? तो ये आपका 25 में आप लोग बी ऑप्शन लगा देंगे, अठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम ने। 25 में क्या होगा? B option. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा भारत में प्रतिनिधि संस्थाएं प्रथम बार प्रारंभ हुई थी? चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन, भारत परिषद अठारह सौ अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। तो आप देखेंगे कि 26 में सी होगा आपका, क्या होगा? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। तो 26 में क्या लगाओगे? सी। क्वेश्चन है हमारे सामने 27, निम्नलिखित में से उदारवादियों की कौन सी एक मांग मार्ले मिंटो सुधार में स्वीकार की गई थी? उदारवादी कहने का मतलब है कि आप देखिए कि प्रार्थना करके पत्र लिखकर अपनी मांगों को मनवाना, और आप देखें गर्मवादी, समझ रहे हैं आप लोग, उग्रवादी जिन्हें कह देते हैं आप लोग, गोली बंदूक डरा धमका के काम कराना। तो 27 में भारत के डोमिनियन स्टेट स्टेटस और उत्तरदायी सरकार का प्रारंभ, परिषदों के आकार का विस्तार, स्वराज का विचार, विचार का उत्तर। तो बताइए इसमें 27 में क्या लगाओगे? 27 में सी आपका बिल्कुल, परिषदों के आकार का विस्तार, तो 27 में सी होगा। 28 है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सम्मिलित है? इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे निर्वाचन का सिद्धांत, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 उत्तरदायी शासन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 प्रांतीय स्वायत्तता, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 राज्यों में द्वैध शासन। तो 28 में क्या रहेगा आपका, बताइए कुछ। तो 28 में ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे निर्वाचन का सिद्धांत, तो 28 में ए ऑप्शन होगा। 29 में भारत सरकार अधिनियम 1919 में निम्नलिखित में से किसके स्पष्ट रूप से परिभाषित किया था? न्यायपालिका विधायिका के बीच शक्ति का पृथक्करण, केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारता, और भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एवं वायसराय की शक्तियां, उपयुक्त में से कोई नहीं।
उनतीस में, उनतीस में बी ऑप्शन आपका केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता। उनतीस में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन। तीस है आपके सामने, निम्नलिखित अधिनियमों में से किसने भारत में प्रथम सांप्रदायिक निर्वाचन का प्राविधान रखा? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ और भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस। तो तीस में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल रहेगा, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ। तो इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस किस पर आधारित था? मार्ले मिंटो सुधार, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, Ramsay Ramsay MacDonald award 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 या नेहरू रिपोर्ट। इकतीस में क्या लगाओगे? B option, Montagu Chelmsford report. इकतीस में आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। केंद्र में कौन सा एक्ट द्विसदनीय विधायिका लाया, विधायिका लाया? उन्नीस सौ इकसठ एक्ट, उन्नीस सौ सत्रह एक्ट या उन्नीस सौ उन्नीस एक्ट, उन्नीस सौ पंद्रह एक्ट। बत्तीस पूछ रहा है आपसे, तो याद रखिए ए लाया था उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट। सी ऑप्शन बत्तीस में बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ अगला क्वेश्चन है तैंतीस। उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के अंतर्गत द्वैध द्वैध शासन से संबंधित निम्न वक्तव्यों में से कौन सा एक सही है? तीन गलत होंगे, एक सही है, तो एक सही आपको चुनना है। प्रांतों में परिषदों के सदस्य प्रांतीय विधानमंडलों के प्रति उत्तरदायी थे। उत्तरदायी शासन की ओर यह प्रथम चरण था। सी कह रहा है प्रांतीय राज्यपाल नाममात्र का अध्यक्ष रह गया था, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो तैंतीस में आप लोग बी ऑप्शन बिल्कुल सही लगा देंगे, उत्तरदायी शासन की ओर यह प्रथम चरण था। तैंतीस में बी, तैंतीस में बी। चौंतीस प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी सरकारें निम्नलिखित में से किस एक्ट के अधीन गठित की गई थी? ए कह रहा है the government of India act उन्नीस सौ उन्नीस, the government of India act उन्नीस सौ पैंतीस, इंडियन काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ नौ और इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे। तो ये आप देखेंगे चौंतीस में ए बिल्कुल सही होगा, the government of India act उन्नीस सौ उन्नीस, चौंतीस में ए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतीस, प्रांतीय विषयों का केंद्रीय विषयों से पृथक करने के लिए जिस अधिनियम में पहली बार सांविधिक नियम बनाए गए वह था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ या फिर भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। तो याद रखिए पैंतीस में आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, पैंतीस में बी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं? प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैध शासन की व्यवस्था, मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडलों की व्यवस्था और केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायन शक्ति का हस्तांतरण। और इनमें से सही कूट आप लोगों को नीचे चुनना है। केवल एक सही है, केवल दो तीन सही है, केवल एक तीन सही है, केवल एक दो एक तीन सही है या एक दो तीन दोनों तीनों सही है।
36 में क्या लगाओगे? 36 में आपका क्या होगा? 36 में सी होगा। एक तीन बिल्कुल सही है, एक तीन बिल्कुल सही है। 1919 के अधिनियम की विशेषता की बात हो रही। प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैध शासन की व्यवस्था और केंद्र द्वारा प्रांतों की की विधायी को विधायी शक्ति का हस्तांतरण। एक तीन सही है, दो बिल्कुल गलत था। तो एक तीन मतलब सही है, तो इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा 36 में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतीस। सन 1919 के अधिनियम के अंतर्गत दी गई द्वैध शासन व्यवस्था में निम्नलिखित में से किस एक ने परिवर्तन के लिए संतुति दी थी? मुडी मैन समिति, सप्रू समिति या साइमन आयोग, बटलर आयोग। तो ये था साइमन आयोग। सी ऑप्शन सैंतीस में भी आपका बिल्कुल सही रहेगा। किसमें? सैंतीस में। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत द्वैध शासन व्यवस्था लागू की गई? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे और भारतीय परिषद अधिनियम 1909, भारतीय सरकार अधिनियम 1919। तो इसमें आप याद रखिए भारत सरकार अधिनियम 1919। अड़तीस में डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने उनतालीस, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का प्रकाशन कब हुआ था? 1909 में, 1919 में, 1935, 1918। तो इसमें 1918 में हो गया था, ठीक है। तो इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। भारत में द्वैध सदनात्मक व्यवस्था को किस अधिनियम के द्वारा प्रारंभ किया गया? 1909, 1919 या 1935, 1947। तो 40 में आप लोग क्या लगाएंगे? 1919। देख रहे हैं आप लोग कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन एक सही है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया और अगस्त प्रस्ताव 1940 ने मूल अधिकार शामिल किए गए थे और क्रिप्स मिशन 1942 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया। तो इसमें क्या पूछ रहा है? सही पूछ रहा है। तो 41 में आप लोग देखेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट ने समर्थन किया था। 41 में ए ऑप्शन करेक्ट है। बयालीस क्वेश्चन है, 20 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सत्रह के सुधारों की घोषणा हो जाना है मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से या मॉर्ले घोषणा के नाम से, मिंटो घोषणा के नाम से, चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से। ये आप देखिए बयालीस की बात हो रही है, तो इसमें भी आप देखेंगे मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से। बयालीस में ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। 1935 के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन एक विशिष्टता युक्त नहीं है? केंद्र में भारत के साथ राज्यों में द्वैत शासन, द्विसदनीय विधानमंडल, प्रांतीय स्वायत्तता, एक अखिल भारतीय संघ। 43 में क्या लगाओगे? 43 में भी ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला है चवालीस, स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए किया गया राष्ट्रवादियों का सर्वप्रथम प्रभावी प्रयत्न कब शुरू हुआ था? पूना एक्ट में, सप्रू एक्ट में, नेहरू रिपोर्ट में, या आप देखिए जिन्ना के चौदह सूत्रों में। तो इसमें याद रखिए नेहरू रिपोर्ट में। चवालीस में क्या लगाओगे आप लोग? C option. क्वेश्चन हमारे सामने पैंतालीस, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम के द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ और भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पैंतालीस में डी ऑप्शन, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो इसमें आप लोग डी लगाएंगे, ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। किसमें? पैंतालीस में। छियालीस में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अनुसार प्रांतीय कार्यकारिणी प्रोविंशियल एग्जीक्यूटिव निम्नलिखित में से कौन सी अभिलक्षण है? प्रांत का कार्यकारी प्राधिकरण गवर्नर में निहित, गवर्नर को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद, और गवर्नर को प्रांतीय विधानमंडल के अविश्वास मत द्वारा हटाया जा सकता था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही आपको चुनना है। एक दो सही है, एक तीन सही है, एक, एक तीन सही है, दो तीन सही है, या केवल दो सही है। तो बताइए छियालीस में क्या लगाओगे? तो इसमें छियालीस में आप लोग लगाएंगे एक दो सही है। प्रांत का कार्यकारी कार्यकारी प्राधिकर गवर्नर में नहीं था, गवर्नर को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद की बात। तीसरा इसमें गलत है। तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे? छियालीस में, छियालीस में होगा आपका ए ऑप्शन, ठीक है। सैंतालीस क्वेश्चन है हमारे सामने, एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था उन्नीस सौ नौ के अधिनियम द्वारा, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम द्वारा, उन्नीस उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सैंतालीस में आप देखेंगे सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, उन्नीस सौ पैंतालीस। सैंतालीस में सी। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, ब्रिटिश भारत में संघीय न्यायालय के विषय में जो कथन सत्य है वह है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा की गई, पीवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी, या यह भारत के लिए उच्चतम न्यायालय था, इसको प्रारंभिक अधिकार नहीं था। तो अड़तालीस में बी ऑप्शन होगा, पीवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी, ठीक है, बी ऑप्शन अड़तालीस में बिल्कुल सही है। किस अधिनियम के द्वारा भारत में संघीय व्यवस्था आरंभ की गई? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो याद रखिए भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। किस अधिनियम के द्वारा भारत में संघीय व्यवस्था की आरंभ की गई थी? उन्नीस सौ पैंतीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। उनचास में डी है। अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी थी? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारत स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस।
तो भारत सरकार अधिनियम 1935। तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। इस तरह के क्वेश्चंस हम लोग आने वाले समय में और भी देखते रहेंगे। और इसकी फिर से बता रहा हूँ, पीडीएफ आप लोग पहले टेलीग्राम से पढ़ लीजिए और पहले आप लोग समाधान निकालिए, इन्हें सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। इससे क्या रहता है कि हमें मालूम चलता है कि हमारी स्थिति कहाँ पहुँची है और हम लोग इनमें से कितने आंसर दे पा रहे हैं, और आगे हम लोग समय-समय पर बात करते रहेंगे। ठीक है, आप लोग एंजॉय करिए। कुछ सलाह हो तो आप लोग वो भी दे सकते हैं, बता सकते हैं, अपनी राय भी दे सकते हैं।